दोस्तों कल एक कहाणी पढ़ रहा सी जिस्दा क्लाइमेक्स बहुत ही कमाल दा सी एक कहाणी पुश्कन इनाम बिजेता एंटोन पावलोविच चेखोव दी लिखी हुई है ए लेखक रशिया दे बहुत ही महान लेखक होई हाल एना दी एक कहाणी दा नाम है दबेट ते पंजाबी विच इस्दा तर्जमा डॉक्टर हरी सिंग ने कीता है जिस्दा नाम है शर्त दोस्तों पूरी कहाणी सुनेओं अथे कमेंट करके जरूर दस्यों के तोहाड़े इस कहाणी बारे की विचार हन कामरे विच को मरेहाशा हुकार 15 साल पहला दी एक शाम याद करदा है जो दो उसने कुछ महमाना नू अपने कर खाने उपर बलाया सी महमाना दे विच बहुत ही विदवान बंदे शामिल संग शारे बंदे एक बहुत ही रोचिक विशे दे उपर गलवात कर रह संग उनने मौत दी सजा बड़े चाटचा कीती महमाना विच बहुत सारे विदवान अते पत्तरकार विशन अननना विच यों बहुत दी सजा दे वरुदसन अननने विचार विच सजाव जोए बेमाहनी है अते एक एसाई दे उस विच इस विच इस टी वर्थ तो अनैतिक है विच बंदा हर पल मर्दा रेंदा है तां पिच्छों एक महमान बोलदा है के ए दो में अनैति कहन इना दो मादा मंतव एक की है जीवन लेना सरकार रब नहीं है एहनू एह हक नहीं है के कोई चीज लेलवे अते जीब बापस करनी चाहे तां फिर ना दे सके इस एक अठ चों एकनों चुनना हो भी ता मैं उमर कैदनों चुनांगा किसे भी हाल विच जयाउना ना जयाउन नालों चंगा है तां एक बहस शुरू हो गई साहुकार उदो जवान अते जुसीला सी तां उन्हें मेज उपर जूर दी मुका मारया अते नौजवान वकील वाल मुड के कहन लगा ये चूट है मैं दो मिलियन दी शर्त लौन लेते आ रहां तू बंद कामरे विच पंच साल भी नहीं रह साकदा तां वकील कहनदा है कि जे तू गमवीर है फिर मेरी शर्त है कि मैं पंच दे की मैं 15 सार रहन लेते आ रहां दोस्तो इतो कहानी की ट्विस्ट खाने दे सम्यों ने वकीलों मजाक नाल केहा जवानना अकल तो कामल है समा ना लंग जावे मेरे लए 2 मिलियन दी कोई वी कीमत नहीं पर तू अपने जीवन दे 3-4 कीमती साल गवाला मेंगा मैं तयन चार साल इसलैंदा हां कियोंके तू इस तो ज्यादा समा जेल विच नह अज पंदरा साल वाद कामरे विच तोरिया फिर्दाशा हुका इस सब को जाद कर रहा सी ते अपने अपनू पुछदा है मैं इस शर्त क्यों लाई सी इदे विच्की चंगा है वकील दे जीवन दे पंदरा साल बरवाद हो गई हन अते मैं दो मिलियन लुटाउन वड़ा हां कि इदे ना लोग फैंसला कर सकनगे के मौच दी सजा उमर कैद ना लोग पैड़ी है जा चंगी है नहीं नहीं इस सब वकवास है मेरे लेताई है एक अमीर बंदे दी मौच सी अते वकील ये पैसे दा लाज सी 15 साल पैला योग खाने तो बाद होया सी उन्हें यो याद कीता उस वकील नौजवान ने 15 साल शाहुकार दे बागवाले का अर्विच कैद कटनी सी ओधी पूरी निगरानी रखी जानी सी तो गार तो बाहर नहीं सी निकल साकदा अपने कमरे तो बाहर नहीं सी निकल साकद सिर्फ एक बारी थानियों बाहर देख सकदा सी उन्हें किसे तरह दे चिठी एक बार दी परमेशा नहीं सी ओनू संगीत में साज रखन दी किताबां पढ़न दी चिठी लिखन दी वाईन अतित तमाको दी वर्तो दी आग्या सी ते होन 15 साल योने सिर्फ एक कमरे विच बं पढ़न दा रहेंदा है कदे कोई किताब कदे कोई किताब फिलोस्पी दियां तर्मदियां वक्षो वक्रियां पशामा दा अधियान करदा है ते इस तरीके ना लोहू अपने 15 साल उस कमरे विच लंगा आ दिन दा है अगला दिन उस दी अजाद्धी दा देन हुन्दा है ते शाहुकार उदर बैठा सोचता है कि कलनों तो उनों अजाद्धी मिल जानी है ते समझा ते अनुसार उसनों दो मिलियन डॉलर देने पहने हैं जी मैं अदाइगी कर दिती ता मैं खातम हो जामांगे ते मेरे कुल कुछ भी नहीं बचे जाओ पंद्रा साल पहला जदो शाहुकार ने शर्ट लगाई सी उदों एक बहुत मीर व्यक्ती सी ते हुन वो बरवाद हो चुक्या सी ते हुन वो अपने दो मिलियन डॉलर बचाओं दे ले सोचता है कि क्यों ना वो इस वकील कैद्धी नों मार मुकावे तांकि वो उसनों दो पंद्रा साल बाद उस कामरी दा जिन्दा खोल के कामरी दे विच एंटर करदा है कैदी दे कामरीच निकी जही मौबत ती जग रही हुन दी है कैदी मेज को बैठा हुन दा है केवलों दा पिंडा सेर्दे वालते हाथि दिस रही हुन है मेज कुर्सियां अत्या फर्ष कोई यकीन नहीं कर सकदा कि उधी उमर मेहच 40 साल दी है साहुकार शोचदा है कि गरीब शैतान खवरे सुप्ता प्याया ते दो मिलियन दे सुपने देख रहा है कल रात बारा बजे मेनू अजादी मिल जावेगी अते मैनू लोका नू मिल लन दी खुल होवेगी इस कामरे जो बाहर जान तो पहला अते सूरज देखन तो पहला मैं आपनो ए लफज कहने जुरूरी समझ दहा मैं अपनी जमीर अते रबनु जो मैंनू देख रहा है हाजर नाजर समझ के ए अलान करदा है के मैंनू अजादी, चंगी, सिहत, अते जीवन जिसनू तो हाड़ियां किताबा नियामत केंदी आहन बिल्कुल पसंद नहीं मैं पंदरा साल इस तर्थी उपर दे इस जीवन बारे बहुत कालन अलविचार कीता है ए ठीक है के इस समय विच मैं नाता ए जमीन देखिया ते ना ही इत्थों दे लोका नू देखिया है पर तो हड़ियां किताबा दे रही मैं मिठी सुगंद वाली बाइन पीती है गीत गाए हन मैं जंगल विच हिरना अते सूरा दा शिकार कीता है औरता नू प्यार कीता है अते सोहनियां अर्शी बदना वरगीयां कुडियां जहना नू लिखारियां दे जातू परे लफजा ने बनाया हन्दा सी ओर रात नू आके मैं नू कमाल दिया कहानिया सनाओं दिया सान। वो उड़ के आ के मेरे कुल रबदी गल करया कर दिया सन। तो हाड़िया किताबा राही मैं अपने आपनू अथा नरका मिच्टा लिया। मैं अलौकी कट नावा कितिया। मैं सहर साड के सवा किते। नमें तरमादा परचार कीता पूरे दे पूरे देश जित लए। तो हाड़िया किताबा ने मैंनू बुद्धी बक्षी। इंसान दे सदिया तो निरंतर एकठे कीते विचार मेरे दिमाग विच छोटे जहे गोले दे रूपिच मजूद हान। मैंनू पता है के मैं तो हाड़िया किताबा नू नफर्थ करदा है। मैंनू दुणिया दिया नहमता अते सयान पा नलना परता है। हर एक शै मिर्क तरिशना बांग बेकार, अस्थाई, कालपनिक अते परमपूर्ण है। तुसी किन्ने भी सयाने जा कावले फकर होवो, मौता नू एक खुड़ दे चूहे वांग इस चमीन ते खतम कर दिन्दी है। ता तुसी ते वावा कर लग जाओंगे, अते जे गुलाव दे फुल विचों, कोडे दे पसीने दी बदवूओं लग जाओंगे, ता भी तुसी अचंबे विचो होँगे। अते इस तरह मैं संदी दे ने मांदी उलंगना कर दे आँगा। रुका पढ़के शाहुकार ने मेज उपर रख दिता, अते अजीब बंदे दा सिर चुमन लगया ते रून लग पया। ओ इस का रख विचों बाहर आगया, उने कदे भी अपने अपना लेनी नफरत महसूस नहीं सी किती, ओधों भी नहीं जदो उनू स्टॉक एक्स्चेंज विच काटा पेंदा सी, कार आके ओहो मंजे ते लेट गया, पर ब्याकुलता ते हंजुआने नू सौन ना देता। सवेर नू चौकीदार दोड़दा होया उदे कोलाया, ते दस्या के उसने जो बंदा उसका रविच रहंदा सी, उसनू बारी बिचों वाग वल निकल दे देख्या है, ओपर वेश तरवार वल नू गया सी, अती ओहो किते चला गया है, साहुकार उसे वेले नौकरा नाल उ कमरे विच गया, अती कैदी दे चले जान दी सूचना नू पका किता, अफ वहां दो बचला योने ओर रुका, अती आतम त्याग दा पर्चा मेज तो चुक के अपने सेफ विच रख लिया, इस तरह एक कहानी खत महंदी है, दोस्तों कमेंट करके जरूर दस्यों के इस कहान यवारे तुड़े की विचार हम